हलो मम्मी जन्डरीज वेल्कम बैक टू मैं चानल आम शीवा आज मैं आपके साथ कुछ पन एक्टिविटीज शेयर करने वाली हूं जो हमारा बचा प्री नर्स्री और नर्स्री में होता है तो हम उसे कराते हैं इन फन एक्टिविटी के थू हम उने बहुत सा कॉंसेप्ट सिखा सकते हैं बहुत सारी चीज़े मुने बता सकते हैं कि यह ऐसे होता वह ऐसे होता और इसको और इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए मैंने कही सारी पिक्ट्रोस बनाई हैं जिससे आपको बच्छा देख के यही भी जाना उसने शुरू किया है, तब भी आप करा सकते हैं, फ्री निर्स्री में, तब भी नर्स्री में हैं, इसके बाद में LKT, UKT, Class 1 के लिए लाइन से अक्टिविटीज लाती रहोंगी, तो अगर आपने चानल को सब्स्राइब ने किया है, तो सब्स्राइब कर लुकुतं है, अब पचे को बाहर दिखा सकते हैं, ट्री क्यासा है, तो बच्चा आपको खोदी बढ़ाएगा a tree, तो tick the big thing तो बच्चे ने ट्री को Mizra कर दिया, which isếu a plant. होती है जो चीज छोटी होती है वो शौर्ट होती है तो लॉंग क्या है तो बच्चा ने बच्चे ने बताया कि यह वाली पेंसे लॉंग है तो इसको आप टिक कर सके आपने एकी पेज में बच्चे को बिग भी बता दिया स्मॉल भी बता दिया लॉंग भी बता दिया उसके का heavy मतलब भारी हमने भारी और हलका यहां बच्चे को समझाएं उसके बाद टिक दड़ तॉल थिंग आप तॉल और शॉट जैसी कि आप बच्चे को समझा सकते हैं कि पापा टॉल है या मैं तॉल हूं तुम शॉट हो ऐसे करके समझा सकते हैं तो यह वाला टॉल है उसके बा एम पानिक इसमें है तो बच्चा हूद ही बताकहें इस फाली ग्लास में जादा है तो more पिटिक करो इसमें लेस तो हमने बच्चे को more or less यहां पर संजाया है, हमने टॉल शॉर्ट संजाया है heavy light संजाया more or less संजाया है next activity बते है यह है fun activity number two अब आपको दो घर बना दिये हैं यहां पर मैंने दो घर बना दिये हैं दोनों में मैंने थोड़ा थोड़ा डिफरेंस दिया है अब बच्चे को आप बता सकते हैं समझा सकते हैं कि बेटा दोनों सेम हैं मगर कुछ चीज दें दोनों में डिफरेंट है जैसे कि इस वाले इस विंडो में ब्लॉक बना है ब्लॉक नहीं बना इसमें बना है तो यह ओगया थ्री इसमें डोर नहीं है इस हट में इस हट में जोर है यह ओगया नमबर फॉर इसमें टू लाइन से इसमें थ्री लाइन से यह ओगया नमबर फाइफ तो हमने बच्चे से कहा कि हमने इसमें से जून्ड एठेउर आपको 5 दिफर्ंस जून के दे रहा है वह दिमाघ लगारा है वह दिमाघ यूज कर रहा है कि हमें से क्या दिफरेंशे बहुत देर तक सोचेगा धेगा पी नर्सी के बच्चे को बहुत लगेगा इसे करने में वह देखेगा यहां पर 3 लाइन और एक बार आप उसे संझाए उसके बाद बना कर दीजे तो उसके लिए जादा बैनिफिशियल होगा अब यह हाँ धगा City No.3 हमने यहासं पुछ पीक्टर सपुत देक्टर अब बच्चे से से कहिए। तुम्ह इलाएं विपसे बांच करस क्या है तो में में प्लमाच कर सकते हैं कि यहाँ दरेज़ आधिये ugh यह क्लावड था जिसमेंसे बारिश यह को घट ए तो दो भीगट ह तो हमномbo कर सकतें, अब अम्बरेला है, तक एड्या किस सकते हैं bakıncribe कैसा, जाहरर रिन के साथ मैच होगा, तो उस्में रिन के साथै खागा, आए या जदिने बाइजा मैच होगा, पैंसेल साथीector के साथ मैंच हो जाएगी, अब हम आते हैं fun activity no.4 पे, यह redo है, अब आपको बच्चे को बताना है कि यह है triangle, circle, square or rectangle, इसे तुम्हें फिर से बनाना है, इनी colors से बनाना है, जिस color से ममा ने बनाया, यह green है तो green से, यह blue है तो blue से, यह orange है तो orange से, यह red है तो red से, और तुम्हें same shape बनाना है, तो बच्चे क एक साथ shapes भी सिखा रहे हैं, और उसे हम color भी सिखा रहे हैं, तो आप सबसे पहले कहेंगे कि green color से triangle बनाना है, तुम्हें भी green color से triangle बनाना है, तो बच्चे को आप green color दीजे और वो triangle बनाएगा, उसके बाद आप उसे कहिए blue color से circle बनाना है, तो वो blue color से circle बनाएगा, उसके आप बोलिए, रक्टैंगिल रेड से बना है, तो भी रेड से बनाना है, तो रेड से रक्टैंगल बनाएगा, जो आप बार बार इस चीज को बोलेंगी, ग्रीन कलर से ट्राइंगल बनाओ, ब्लू कलर से सरक्ल बनाओ, और और रेड कलर से रक्टैंगल बनाओ, तो बार बार आप कलर भी बता रहे हो, शेप भी बता रहे हो, और आप इसको कराने के बाद एक अलग पेज में बोलिएगा, ठीक है, लाओ रेड कलर, लाओ रेड कलर से हम लोग रेक्टांगल बनाते हैं, आप ये देखने की कोशिश कीटे हैं, कि बच्चे ने वो कलर और वो शेप कितना सीखा, ये fun activity उसे मज़ा तो आया, पर उसने सीखा कितना, आप ये भी देख सकते हैं, ये activity भी बहुत अठी है, मेरी बीजी ने बहुत की है, उसे बहुत मज़ा आया है, नेक्स्ट हम आगे हैं, अब इस activity में count and write है, आपको count भी करना है, और लिखना भी है, तो यहां पर म बाकी circle है, बाकी circle तो मिल नहीं रहा है, तो उसके बाद वो count करना शुरू करेगा, कि 1, 2, 3, 4, 5, and 6, how many circles? 6, now, how many squares? तो purple है, तो purple पे इन अज़च रादी, purple से 2 है, तो यहां पर square है, 1, 2, 3, हमारे यहां, हमारे पास सिर्फ 3 square है, तो हम यहां पर लिख देते हैं, 3, अब how many triangles are there, तो 1, 2, 3, 4, and 5, there are 5 triangles, how many rectangles are there, तो rectangles 1, 2, 3, and 4, 4 rectangles, इस वाली activity में भी बच्चा, कलर भी देखे का, कलर पे भी फोकस कर रहा है, शेपस पे भी फोकस कर रहा है, उसको count भी करना है, उसको लिखना भी है, एक साथ हम बच्चे को इतनी सारी चीज़े करा रहे हैं, यह बहुत मज़ेदार activities हैं, बच्चे को जरूर कराईए, मुश्किल से 2-3 मिनट लगेगा बनाने में, देर सारे sketch colors लेके बच्चे के बच्चे के और colorful sketch color बच्चा तो उसे और भी मज़ा आएगा करने में, इन activities को जरूर कराईए, यह प्री नर्सरी के लिए आप करा सकते हैं उन्हें बहुत मज़ा आने वाले हैं और वो बहुत कुछ सीखेंगे, चलिए I hope you like the video if you do so, please don't forget